आलू और दही से बनाए व्रत में खाने वाला नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी और बाहर से बहुत ही कुरकुरा होता है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होता है। बहुत ही कम समय में बनकर रेडी हो जाता है। इसे बनाने के लिए कौन कौन सी चीज़ें प्रयोग होती हैं कौन कौन सी ट्रिक होती है, साथ ही साथ इसके साथ खाने वाली चटनी बताने वाला हूँ, जिससे इसका दस गुना स्वाद बढ़ जाएगा। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं व्रत में खाने वाला नाश्ता बनाने के लिए। सबसे पहले मैंने एक बाउल में दो आलू लिए हैं, आलू को उबाल लिया गया था। इसके बाद इसे हम लोग कद्दूकस करेंगे। जब ये कद्दूकस हो जाएगा तब इसमें हम लोग साबुनदाना का पेस्ट डालेंगे। तो साबुनदाना का पेस्ट बनाने के लिए मैंने लगभग एक घंटे पहले एक कप साबुनदाना भिगो कर रखा था। अब ये फूल चुका है, इसका पानी जो है निकाल कर रख दिया गया है। अब इसे हम लोग एक मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम लोग मिक्सी के जार में पेस्ट बना लेते हैं, जिससे ये बहुत ही कुरकुरा बनेगा हमारा नाश्ता। जब इसका पेस्ट बन जाएगा तब इसमें हम लोग जो आलू को कद्दूकस किया था उसी के साथ इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर दो बार में इसे जो है पीस कर अच्छी तरीके से डाल दिया गया है साबुनदाना। और साबुनदाना के बाद इसमें हम लोग हरी मिर्च डालेंगे। लगभग दो कटी हुई हरी मिर्च इसमें बारीक काट कर इसे ऐड कर दिया गया है। उसके बाद व्रत में खाने वाला नमक इसमें स्वादानुसार डाल दिया गया है और काली मिर्च, पिसी काली मिर्च भी इसमें ऐड कर दिया गया है। अगर आप पिसी काली मिर्च नहीं खाना चाहते हैं क्योंकि इसे थोड़ा सा ज़्यादा तीखा हो जाएगा तो इसे आप स्किप भी कर सकते हैं। अब इस बैटर को हम लोग अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देंगे। और दोस्तों इसमें हम लोग जो मिक्स करने के बाद इसमें हम लोग दही मिलाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी हम लोग ऐड कर देते हैं क्योंकि इसका बैटर जो है ना तो ज़्यादा मोटा रखना है ना तो ज़्यादा पतला। आप देखिए थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर दिया गया है। और ऐड करने के बाद इसमें हम लोग लगभग एक छोटा कप दही भी ऐड कर देते हैं। तो दही डालने के बाद इसे हम लोग मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसका बैटर हमारा रेडी हो जाएगा। इसके बाद हम लोग नाश्ता बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए बिल्कुल इतना ही गाढ़ा रखना है और ना ज़्यादा पतला रखना है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको ये बैटर रेडी कर लेना है। अब एक पैन लिया गया है, पैन में घी डाला गया है और घी जब हमारा चारों तरफ फैल जाएगा तब इसमें जो बैटर हम लोगों ने रेडी किया था इस पैन में ऐड कर देंगे। आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं या पैन में। अगर आपके पास पैन नहीं है तो आप इसे तवे पर बनाएं, लेकिन थोड़ा सा घी चारों चारों तरफ ज़्यादा लगाना पड़ेगा। अब ये देखिए लगभग इसे चार से पाँच मिनट का समय लगेगा। चार से पाँच मिनट के बाद ये हमारा एक तरफ बिल्कुल कुरकुरा हो जाएगा, तब ये हमारा छोड़ देगा। नॉन स्टिक पैन है इसलिए आसानी से ये निकल जाएगा। अगर आप घर पर लोहे वाले तवे बना रहे हैं थोड़ा उस पर आयल अच्छी तरीके से लगा लें ताकि ये हमारा चिपके ना। और इसे समय लगेगा लगभग चार से पाँच मिनट का समय लगेगा मीडियम फ्लेम पर, तभी इसे पलटना थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगेगा। अभी चार से पाँच मिनट के बाद इसे पलटा दिया गया था। इसके बाद लगभग दो से तीन मिनट के बाद दूसरी तरफ भी ये हमारा पक चुका है। अब इसे हम लोग इसी तरीके से सारे नाश्ते अपने रेडी कर लेंगे और इसके साथ हम लोग चटनी भी बनाएंगे, तो मैं आगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ये देखिए दोनों तरफ से ये पक चुके हैं और बाहर से बहुत ही कुरकुरा है किनारे किनारे और बीच में बहुत ही सॉफ्ट है। और इसी तरीके से सारा नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगा। और इसका स्वाद हम लोग दस गुना बढ़ाने के लिए इसके साथ हम लोग चटनी बनाएंगे, व्रत में खाने वाली चटनी। ये देखिए इसी तरीके से सारे नाश्ते हमारे रेडी हो जाएंगे। अब चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1 कप मूंगफली का दाना लिया है। इसे एक पैन में भून लिया जा रहा है। जब ये अच्छी तरीके से भून जाएगा तब इसे हम लोग एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका हम लोग बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, इसका बारीक पाउडर हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब एक हम लोग पैन या कोई चीज़ लेंगे और उसे जो है इसमें घी डाला गया है और घी डालने के बाद इसमें जीरा डाल देंगे और जीरा डालने के बाद तीखा करने के लिए यहाँ Hari mirch डाल दी गई है और Hari mirch के बाद थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दिया गया है। फिर जो हम लोगों ने मूंगफली का पाउडर बनाया था इसमें ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम लोग पानी ऐड कर देंगे। जितना इतना पानी डालेंगे जितना ये हमारा गाढ़ा हो जाए और ना ज़्यादा गाढ़ा रहे और ना ज़्यादा पतला रहे उतना पानी इसमें ऐड कर दिया गया है। और इसे उबालेंगे। जब इसमें एक उबाल आ जाएगा इसका मतलब ये चटनी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसमें हम लोग नमक डाल देंगे। व्रत में खाने वाला sendha namak ऐड कर दिया गया है और इसे मिक्स कर दिया गया है। नाश्ता भी हमारा रेडी हो चुका है और चटनी भी हमारी रेडी हो चुकी है। ये देखिए, अब इस चटनी को हम लोग एक कटोरी में डाल देंगे। उसके बाद इसका जो है नाश्ता इसके साथ खाएं, बहुत ही अच्छा लगेगा। बाहर से बहुत ही कुरकुरा है और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट लगेगा और खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार लगेगा। जब भी आप व्रत में रहें इसे ज़रूर खाएं, बहुत ही अच्छे लगेंगे इसे। और मैं इसी तरीके से आपके लिए ढेर सारी नई नई रेसिपी की वीडियो लाने वाला हूं। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें और मस्त रहें।